तो आज हम ध्वनि कविता की व्याख्या शुरू करेंगे। ध्वनि कविता की व्याख्या इस प्रकार है। अभी ना होगा मेरा अंत, अभी अभी तो आया है मेरे मन में मृदुल वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। तो इस कविता में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी आशावादी दृष्टिकोण को हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं और ये बताना चाहते हैं कि अभी मेरी मृत्यु नहीं होगी। अंत का अर्थ है मृत्यु। तो कवि कहते हैं कि अभी मेरी मृत्यु नहीं आ सकती। क्यों? क्योंकि अभी मेरे जीवन में वसंत अर्थात खुशियों का आगमन हुआ है। वसंत रूपी जो खुशियां हैं कवि के हृदय में पूर्ण रूप से आ चुकी हैं। तो उन्होंने इस कविता में लोगों को आशावादी दृष्टिकोण रखने के लिए बताया है कि किस प्रकार हम अपने जीवन में आशावादी होकर अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं और उस जीवन में सफल हो सकते हैं। ये तभी संभव होगा जब हम अपनी सोच को सकारात्मक रखेंगे। कभी भी किसी भी परिस्थिति में कोई भी मुश्किल हमारे सामने आए तो हमें उसका सामना सकारात्मक सोच से करना चाहिए, ना कि उसके सामने घुटने टेकने चाहिए। तो कवि भी इस व्याख्या में यही कहना चाहते हैं कि अभी मेरे मन में मृदुल अर्थात कोमल, वसंत खुशियाँ, तो अभी मेरे मन में कोमल खुशियों का आगमन हुआ है, तो अभी मेरी मृत्यु नहीं होगी। तो इन पंक्तियों में कवि छिपे हुए तरीके से यही कहना चाहते हैं कि उनका मन जोश और उत्साह से भरा हुआ है। जब तक वो अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेते तब तक उनका अंत अर्थात मृत्यु नहीं होगी। तो इस कविता का दूसरा काव्यांश इस प्रकार है। हरे हरे ये पात, पात का अर्थ है पत्ते। हरे हरे ये पात, डालियां कलियां कोमल गात। गात का अर्थ है शरीर। मैं ही अपना स्वपन मृदुल कर, कर का अर्थ है हाथ। फेरूंगा निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूष मनोहर। तो निद्रित कलियां सोई हुई कलियां, जगा एक प्रत्यूष अर्थात प्रभात।
तो इस कविता में कवि सूर्यकांत त्रिपाठी जी जो नींद से अलसाए हुए पुष्प हैं, तो उन पर अपना प्यार रूपी हाथ फेरना चाहते हैं। यहाँ पर उन्होंने अलसाए हुए पुष्पों की तुलना नौजवान वर्ग से की है। जिस प्रकार युवा पीढ़ी निराश है, थकी हुई है, हमेशा उनके जीवन में निराशा रहती है, तो उस निराशा को कवि अपनी इन पंक्तियों के माध्यम से उनके जीवन से दूर करना चाहते हैं। तो कविता में हारे हुए निराश लोगों को कवि ने सोई हुई कलियां कहा है। जिस प्रकार सूर्य जब उदय होता है, सूर्य भगवान प्रकट होते हैं, तो सोई हुई कलियों पर जब वो अपना प्रकाश डालते हैं तो वो कैसे खिल उठती हैं, उसी प्रकार यदि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला अपनी प्रेरणाओं के सूर्य रूपी प्रकाश निराश युवकों में डालेंगे तो किस प्रकार उनके जीवन से अंधकार दूर हो जाएगा। तो यही अंधकार को दूर करने के लिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने इस कविता की रचना की है। तो इस कविता के माध्यम से, इन पंक्तियों के माध्यम से ही कवि नौजवान वर्ग में आनंद, उल्लास और उमंग भरना चाहते हैं कि कैसे वो अपने जीवन को सार्थक बनाएं, अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करें, अपनी सफलता को छुएं। तो इस कविता का उद्देश्य यही है कि वो कैसे अपने जीवन में सफलता को पाएं। तो इस कविता का तीसरा काव्यांश इस प्रकार है। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं। पुष्प पुष्प अर्थात फूलों से, तंद्रालस आलस से, पुष्प पुष्प से तंद्रालस आलस से, यानी अगर फूलों में किसी भी प्रकार का आलस्य आया है तो कवि उनके उस आलस्य को खींचना चाहते हैं, उनके उस आलस्य को दूर करना चाहते हैं। लालसा, क्योंकि हमें जब नींद आ रही होती है तो हमें होता है कि हम थोड़ा समय और सोएं, तो कवि कहता है कि ये जो निद्रा है, जो आलस्य है, सोने की जो इच्छा है, वो हमें अपने जीवन से निकाल देनी चाहिए। लालसा का अर्थ है इच्छा। तो फूलों की भांति अगर हमारे अंदर किसी भी तरह का तंद्रालस्य है, आलस्य है, तो उसको हमें दूर करना चाहिए। अपने नवजीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। तो कवि कहते हैं कि जिस प्रकार मेरे जीवन में प्रेरणाएं हैं, तो उन्हीं प्रेरणाओं को आधार मानकर उनका अमृत मैं नौजवान वर्ग में डाल दूंगा, सींच दूंगा। उनके मन को कोमल रूपी हृदय बनाकर उन्हें प्रेरणा की तरफ लेकर जाऊंगा। तो ध्वनि कविता की इन पंक्तियों का आधार यही है कि किस प्रकार हमें अपने जीवन में आशावादी रहना चाहिए, अपनी सोच को सकारात्मक रखना चाहिए।
इसमें कविता में कवि लोगों के जो नवयुवक है, जो युवा पीढ़ी है, उनकी उदासी को ही बाहर निकालने की बात कह रहे हैं। वो उन सभी लोगों को नया जीवन देना चाहते हैं कि किस प्रकार हम अपने नए जीवन की दिशा को आगे बेहतर रूप से बढ़ा सकते हैं। हर पुष्प से वो आलस और उदासी खींचना चाहते हैं। तो उसमें वो हमेशा नए जीवन में अमृत भरना चाहते हैं कि जिससे हम अपने जीवन में तरक्की कर सकें, कामयाबी की उन असीम ऊंचाइयों को सभी नौजवान या युवा पीढ़ी छू सके। तो कविता की अंतिम पंक्तियाँ इस प्रकार हैं। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है वे मेरे जहां अनंत, अभी ना होगा मेरा अंत। तो द्वार का अर्थ है दरवाजा। तो कवि कहते हैं कि मैं उन युवकों को ऐसे द्वार तक, ऐसे दरवाजे तक लेकर जाऊंगा जहां पर सिर्फ सफलता ही होगी। उनका जो लक्ष्य है, उस लक्ष्य को, उस कामयाबी को वो पा सकेंगे। उनके जीवन में निराशा का कोई भी स्थान नहीं होगा। वो हमेशा आगे बढ़ने की ही सोचेंगे। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है वे मेरे जहां अनंत, अभी ना होगा मेरा अंत। कि मेरी मृत्यु तब तक नहीं होगी जब तक मैं नौजवान वर्ग को आगे ना ले जाऊं, उन्हें परिश्रम का वो रास्ता ना दिखा दूं जिस पर चलकर वो अपने जीवन को सार्थक बना सके, सफल बना सके। तो इन कविताओं में कवि यही कहना चाहते हैं कि अगर युवा पीढ़ी परिश्रम करेगी तो उसे मनचाहा लक्ष्य प्राप्त होगा। मनचाहा लक्ष्य पाकर ही वो कामयाबी की उन असीम ऊंचाइयों को छू सकते हैं और जहां पर सिर्फ आनंद ही आनंद है, उसको पाकर वो कभी भी निराश नहीं होंगे। तो जितने भी युवा वर्ग हैं, थके हुए हैं, जो भी हारे हुए हैं, तो उनमें वो निराशा रूपी जो भी उनके विचार हैं उनको उनके हृदय से, उनके मन से निकाल कर आशा का संचार करना चाहते हैं। एक नई ऊर्जा उस पीढ़ी में डालना चाहते हैं कि किस प्रकार वो अपने जीवन में आगे बढ़े। तो ये कविता यहीं पर समाप्त होती है।